इंडियन मार्केट में स्मार्टफोन्स और स्मार्ट वॉचेस के बाद एक ऐसी चीज़ है जिसकी डिमांड काफ़ी ज़्यादा बढ़ रही है, because जो स्मार्टफोन्स है उनके अंदर से 3.5 mm जैक तो हटता जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ टी डब्ल्यू एस ईयरफोन्स की। आज की इस वीडियो में हम ऐसे टी डब्ल्यू एस ईयरफोन्स की बात करने वाले हैं जो एक अमेरिकन ब्रांड की तरफ से आते हैं। जी हाँ दोस्तों, हम बात करने वाले हैं jlab की तरफ से Go Air Pop T W S earphones. सबसे पहले Jlab Go Air Pop के बिल्ड क्वालिटी और लुक एंड डिज़ाइन की तरफ देखें तो सबसे पहले हम केस को देखें तो केस काफ़ी छोटा सा कॉम्पैक्ट सा आपको देखने को मिलता है, जो कि आपके हाथ में आराम से आ जाएगा, आपको इसको कैरी करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। और इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो अच्छी क्वालिटी का आपको प्लास्टिक बिल्ड देखने को मिलता है, जो कि आपको अच्छा मैट फिनिश में देखने को मिल जाता है। इसकी वजह से जो स्क्रैचेस वगैरह हैं वो भी इस केस पे इतनी जल्दी नहीं आने वाले। अच्छा, जब मैंने आपको बॉक्स के कंटेंट दिखाए तो आपने एक चीज़ मिस करी। जी हाँ दोस्तों, चार्जिंग केबल। इसके अंदर आपको कोई भी चार्जिंग केबल नहीं देखने को मिलती है, बट इसमें एक छोटा सा ट्विस्ट है। इसके अंदर आपको जो केस है उसके अंदर एक अटैच केबल है, जिससे आप अपने जो एडॉप्टर है उसके अंदर इसको प्लग इन करके इसको आराम से चार्ज कर सकते हो। तो इसके लिए आपको कोई भी एक्स्ट्रा केबल लेने की ज़रूरत नहीं है। अब केस की बात तो हो गई, अब आते हैं मेन चीज़ पे जो कि है अपने ईयरफोन्स। ईयरफोन्स आपको छोटे डिज़ाइन में देखने को मिलते हैं, विदाउट स्टेम वाले डिज़ाइन में देखने को मिलते हैं और सिलिकॉन earbuds के साथ आते हैं। तो ये जो मेरे कानों में तो काफ़ी अच्छी तरीके से फिट होते थे और मैंने पूरा हिला डुला के भी देखा तो ये गिरने वाले तो नहीं है। तो इनको आप जिमिंग वगैरह में, रनिंग वगैरह में आराम से इसको यूज़ कर सकते हो। केस की तरह ही earbuds भी आपको मैट फिनिश में देखने को मिलते हैं, जो इसकी जो लुक है उसको और ज़्यादा रिच बना देते हैं। अगर आपको एक T W S earphones purchase करने हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट क्या चीज़ होती है, साउंड क्वालिटी। जी हाँ दोस्तों, Jlab Go Air Pop की अगर हम साउंड क्वालिटी की बात करें तो इसमें आपको काफ़ी हद तक बैलेंस साउंड क्वालिटी देखने को मिलती है। इसमें आपको तीन मोड्स देखने को मिलते हैं और सबसे इंटरेस्टिंग चीज़, ये जो तीन मोड्स हैं वो आप ईयरबड से ही टच सेंसर से चेंज कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, इसके लिए आपको कोई भी एक्स्ट्रा एप्लीकेशन अपने फ़ोन में डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। देखो, अगर आप कोई भी ईयरबड पे ट्रिपल टैप करोगे एक बार तो आपको jlab की सिग्नेचर साउंड देखने को मिलेगी। दूसरी बार अगर आप ट्रिपल टैप करोगे तो आपको बैलेंस साउंड क्वालिटी देखने को मिलेगी और तीसरी बार अगर आप ट्रिपल टैप करोगे तो आपको बेस बूस्ट वाली जो साउंड क्वालिटी है वो देखने को मिलेगी। दोस्तों, अगर मैं अपने एक्सपीरियंस की बात करूँ तो ये ईयरफोन्स को मैं तीन चार दिनों से यूज़ कर रहा हूँ। पहले मेरे को जो साउंड क्वालिटी है उसमें बेस थोड़ा कम लगा था, बट उसमें साउंड क्वालिटी जो है काफ़ी हद तक बैलेंस होती है। बट अगर यहाँ पर आप बेस बूस्ट वाला जो मोड है वो इनेबल कर देते हो तो इसकी जो साउंड क्वालिटी है वो जो बेस लवर्स हैं उनको भी पसंद आने वाली है। तो ये जो छोटे छोटे earbuds हैं ये आपको अच्छी साउंड क्वालिटी प्रोड्यूस करके देंगे। तो आपको इसमें स्ट्रीमिंग वगैरह करने में, गाने वगैरह सुनने में और इसके अगर आप मोड चेंज करोगे अगर अपने प्रेफरेंस के हिसाब से तो आपको इसमें साउंड क्वालिटी का मज़ा आ जाएगा।
साउंड क्वालिटी के बाद सबसे इंपॉर्टेंट क्या चीज़ होती है, कॉल क्वालिटी। और Jlab Go Air Pop को मैं तीन चार दिन से यूज़ कर रहा हूँ और काफ़ी सारी मैंने कॉल्स अटेंड करी है और काफ़ी हद तक आपको अच्छा एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा, सामने वाले को अच्छी आवाज़ आती है और इसके अंदर एम ई एम एस के माइक्रोफोन देखने को मिलते हैं, जिसकी वजह से जो कॉल क्वालिटी है वो और ज़्यादा इन्हेंस हो जाती है। आप लोगों की रेफरेंस के लिए इसका जो कॉल क्वालिटी का एक नमूना है वो मैं इस वीडियो में ऐड कर दूंगा, जिससे आपको आइडिया लग जाएगी इसकी माइक्रोफोन की कैसी क्वालिटी आपको देखने को मिलती है और सामने वालों को कितनी अच्छी इसकी वॉइस पहुंचती है।
आ गया?
ओके। क्या नहीं अभी नहीं आया।
बैठे हो आप?
हम्म।
आप बैठे हो?
नहीं मैं बैठा क्यों, मैं दुकान पे आ गया। मैंने मम्मी को बोल दिया जब आएगा ना तो डब्बा लेके मेरे को दे देना, फिर फिर मैं आके फिर मेरे को फोन कर देना, मैं फटाफट आके वीडियो बना दूंगा।
हाँ तो एक बार उसी टाइम चले जाना ना, चेक वेक कर लेना।
अब बात करते हैं एक ऐसे सेक्शन की जिसके अंदर jlab ने काफ़ी अच्छा काम करा है, that is battery section. In earphones को अगर आप एक बार चार्ज करोगे तो अगर आप ये earbuds एक बार लगाओगे तो आपको आठ घंटे का प्लेबैक टाइम देखने को मिलेगा और इन टोटल अगर आप केस को भी जोड़ लेते हो तो आपको थर्टी टू आवर्स का प्लेबैक टाइम देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी अच्छा आपको माना जाता है। At last Jlab Go Air Pop की कुछ और इंटरेस्टिंग चीज़ों के बारे में बात करें, उसके बाद मैं इसका प्राइस आपको बताऊंगा और ये भी आपको बताऊंगा कि कहां से आप इसको परचेज कर सकते हो। इन TWS earphones में आपको एक इंटरेस्टिंग फीचर देखने को मिलता है, that is dual connect का। तो अगर आप इनमें से दोनों ईयरफोन्स में से एक ईयरफोन को अपने फ़ोन के साथ कनेक्ट करना चाहते हो और इसमें स्ट्रीमिंग वगैरह या फिर अगर आप गाने वाने सुनना चाहते हो तो आप कर सकते हो। ये नहीं कि आपकी जब तक दोनों ईयरफोन्स नहीं निकलेंगे तो आप यूज़ नहीं कर सकते। अगर आप सिंगल यूज़ करना चाहते हो तो आराम से कर सकते हो। एंड इन ईयरफोन्स की फिट तो अच्छी है ही, साथ में इसमें आपको I P x four की रेटिंग देखने को मिलती है, जिसकी वजह से थोड़ी बहुत जो ड्रिजल वगैरह है इसके साथ जो स्वेटिंग वगैरह है उसको तो ये आराम से झेल लेगा। Now let's talk about the price of Jlab Go Air Pop. इनको आप दो जगह से परचेज कर सकते हो। एक तो अगर आपके घर के आसपास कोई Croma का स्टोर है वहाँ से आप जाके इसको परचेज कर सकते हो, वहाँ पर आपको अवेलेबल मिल जाएंगे। इसके अलावा अगर आप Amazon से परचेज करना चाहते हो तो उनका जो Best Buy लिंक है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा, वहाँ से आप डायरेक्टली परचेज कर सकते हो। Jlab Go Air Pop के अगर हम प्राइस की बात करें तो इसका जो प्राइस है इक्कीस सौ से पच्चीस सौ के बीच में फ्लक्चुएट होता रहता है, डोलता रहता है। तो आपको अगर जब भी बेस्ट डील मिले तो आप इसकी तरफ जा सकते हो, because even पच्चीस सौ रुपये के हिसाब से ना काफ़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी आपको देखने को मिलती है और छोटे फिट आपको देखने को मिलते हैं। तो अगर आपको ऐसे फिटिंग वाले जो ईयरफोन्स है, TWS earphones है, वो पसंद है तो आप इसकी तरफ ज़रूर चेकआउट कर सकते हो। सो दोस्तों, this was all about Jlab Go Air Pop TWS earphones. I hope आपको हमारी जो वीडियो है वो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, अपने सारे कॉन्टैक्ट्स में ज़रूर इस वीडियो को शेयर करना and don't forget to subscribe the channel, because ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस हम आपके लिए लाते रहते हैं। मिलता हूँ आपसे एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Till then keep getting interesting videos effortlessly.